हेलो गाइज, वल्कम बैक टू माई चानल, आज हम चाइनीज नूडल्स बनाएंगे, हाका नूडल्स तो मैंने यहाँ पर 400 ग्राम्स नूडल्स लिया है एक छोटा कैपसिकम को चॉप कर लिया है एक गाजर को चौप कर लिया है कैबेच को चौप कर लिया है और थोड़े बीन्स लिया है एक मीडियम साइस की प्यास को स्लाइस कर लिया है पांस से छे लेसन को चौप कर लिया है हरी मिच थोड़े चिकिन के पीसेज एक अंडा और काली मेच का पौडर लिया है नमक तू टेबल स्पून टोमाटो केचप तू टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस तू टेबल स्पून रेड चिली सॉस वन टेबल स्पून सोया सॉस और टू टेबल स्पून विनेगर लिया है तो मैंने यहां पर एक बर्तन में पानी को गरम होने के लिए रखा है तो यहां पर हमारा पानी गरम हो चुका है one tablespoon में नमक अट कर रही हूँ और one tablespoon cooking oil add कर रही हूँ इससे हमारे noodles खिले खिले बनेंगे तो जब पानी गरम हो जाए नूडल्स को आट कर ले और अच्छे से बॉयल कर ले जब तक हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं मैंने एक कड़ाई में ओयल आट किया है टू टेबल स्पून और एक अंडे को मैंने आट कर लिया है थोड़ा नमक और काली मर्च आट कर लें और इसको क्राकल करके इसको पका लें तो मैं यहाँ पर अंडे को क्राकल कर रही हूँ एक प्रेट में निकाल लिया है और नेक्स्ट प्रोसेस के लिए मैं यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून ओइल आट कर लें और चिकन के पीसिस को आट कर लें आप क्वांटिटी अपने हिसाब से लें कम या जादा मैं यहाँ पर फिफ्टी ग्राम्स के खरीब चिकन आट कर रही हूं और थोड़ा नमक थोड़ी काली मिर्च का पाउड़ राट कर रही हूं इसको मिक्स करके हम अच्छी से कुख होने देंगे ओईल में ही आपर ओनियन और लहसुन हरी मिर्च को आट कर रही हूं हरी मिर्च आप अपने हिसाब से लें थोड़े जादा भी आट कर सकते हूं जब थोड़े हमारी प्यास सॉफ्ट हो जाएगी हम गाजर को आट कर लेंगे बीन्स को भी आट कर लेंगे मुझे थोड़ा ओईल कम लगा तो मैं यहां पर और एक टीबिल स्पून ओईल आट कर रही हूं को अच्छे से हाई फ्लेम पर ही पकाएं सॉसेज इसको भी आट कर लेंगे हम ग्वीन चिली सॉस को आट कर लें आट केचप विनेगर रचिली सॉस और शुया सॉस को भी आट कर लेंगे हाई फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करें लास्ट में हम शिमला मर्च को आट कर लेंगे और थोड़ी काली मर्च आट करेंगे नमक अपने स्वाद अनुसार सॉस में भी नमक होता है तो आप नमक अपने हिसाब से आट करें और हाई फ्लेम पर ही पकने दें तो यहां पर मैंने नुडल्स को आफ कर लिया है फ्लेम को तो 70% noodles कल चुके हैं तो मैंने इसका पानी strain कर लिया है हम noodles को अभी यहां पर इस mixture में add कर लेंगे Chinese dishes जो है high flame पर ही बनते हैं तो मैं यहां पर इसको अच्छे से mix कर रही हूँ हमारे noodles अच्छे से mix हो चुके हैं अंडे को add कर लें quantity आप ज्यादा भी ले सकते हो अभी मैं इसको ढग कर पांच मिनिट लो फ्लेम पर पकने दिया है तो आप देख सकते हो हमारे noodles यहां पर तयार है गाईस मैंने इसको dish out कर लिया है आप जरूर से try करें अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो do share like and subscribe to my channel मिलती हो एक नए recipe के साथ thanks for watching मारे गटीट आग।